हेलो फ्रेंड्स दे ट्यारा टेक शो में आपका स्वागत है आप इस वीडियो में जो क्लॉक देख रहे हैं या एक LED से बना हुआ डिजिटल क्लॉक है काफी अट्रेक्टिव है वैसे तो आपने इसे काफी सारे जगह देखा ही होंगा जैसे कि रेल्वे स्टेशन कुछ कमर् और आपने ओफिस या घर के इसे बना सकते हैं चलिये अब हम आपको यह LED क्लॉक बनाना सिखाते हैं इसके लिए आपको इस तरीके का पी 10 बॉर्ड की जरूत होंगी यह पी 10 बॉर्ड मार्केट में मिलते हैं ऐसे तो बॉर्ड आपको यूज करने हैं इसमें आप देख रह रहा है यहां आपको excitation voltage देना होता है VCCO ground pin है plus 5 volt आपको supply देना होता है इसके लावा यह main card है master card कहते है टिरा technologies ने इसे develop किया हुए है already इसमें program किया है इसको software के थूर आपको configure ही करना होता है simple है इस board को run करने के लिए आपको excitation voltage लगेगा यह smps है 5 volt का smps है 20 ampere से लेके 40 ampere तक का आप smps supply यूज़ कर सकते है boards को जोडने के लिए आपको कुछ clips की जरूत पड़ेंगी screws की जरूत पड़ेंगी power के connections करने के लिए आपको इस तरीके से दो pair of cables red and black यूज़ करना है अब आपको यह board कैसे connect करते हैं यह बताएंगे सबसे पहले आपको directions को identify करते हुए दोनों boards को एक दूसरे से जोड लेना है connection इस तरीके से कर लेना है अब clips जो है वो clips यहाँ लगानी है clips लगाने के बाद आपको screws से उसे type कर लेना है यह हम इसलिए कर रहे हैं ताकि यह दोनों board एक दूसरे से जुड़े हुए रहे हैं आपको इसको screws के थूँ tight कर लेना है यह तो हम एक metal का clip यूज़ कर रहे हैं आप कोई acrylic का clip भी यूज़ कर सकते हैं acrylic के clip का यूज़ करके भी आप इसे अच्छे से बना सकते हैं इस तरीके से आपको दोनों end में screws tight कर लेने हैं screws tight करने से उसमें strength आ जाएंगी और दोनों board एक दूसरे से जुड़े हुए भी रहेंगे यह सब assemble करने के बाद आपको एक और चीज़ का धियान रखना है यह properly assembled हुए हो देखिए काफी अच्छे से हमने इसको assemble कर लिया है यह दिख रहा है total 16 x 64 का यह बन चुका है board अब आपको क्या करना है अब आपको यह cable लेना है सबसे पहले हम black वाला cable लेते है हमको ground के connections करने है ground के connection करने के लिए जहां वो ground indicate किया हुआ है वहाँ सबसे पहले आपको cable connect कर लेनी है cable connect करने के लिए यह जो joint वाला है यहां से आपको cable को connect करना है यह पहले board में हमने cable connect कर लिया वैसे ही आपको दुसरे board पे भी ground connect करना है तो वहाँ भी जहां ground लिखा हुआ है वहीं पे ये cable ले जाके आपको connect कर देनी है screw से उसको properly tight कर देना है इस तरीक से tight करना है ताकि अगर खीचने से भी वो remove ना हो अब red वाला cable लेना है rate cable भी ऐसे ही आपको जैसे हमने black वाला connect किया है VCC वाले point पे आपको connect करना है आपको ये cable भी यहाँ पे connect कर लेना है उसको भी आपको tight कर लेना है ये ध्यान रखे कि दोनों जो cables है वो एक दुसरे से short ना हो अगर एक दुसरे से short होंगे तो problem हो जाएंगी ये हमने connect कर दिया वैसे ही दुसरे board पे भी आपको ये red वाला cable connect कर देना है ये हमने अभी अपने LED board में excitation voltage का provision कर लिया है ठीक है अब आपको क्या करना है एक ribbon cable लेना है इस ribbon cable के थुरू पहले board का connection दुसरे board में लेके आना है ये जो ribbon cable है इससे data signal transfer होते है तो master board है वो master board वहाँ से पहले board को देंगा और दुसरे board पे भी signal जाएंगा एक बार चेक कर लेना है प्रॉपरली वो टाइट है या नहीं इस तरीक से दो cable अभी दिख रही है positive और negative अब आपको क्या करना है ये जो end है यहाँ आपको master card connect करना है यह master card में भी एक connector दिया हुआ है इसको simply वहाँ पे insert कर देना है आपको चेक कर लेना है प्रॉपर connection होने चाहिए अगर पीन प्रॉपरली नहीं connect हुई तो प्रोग्राम रन नहीं होगा इसको वहाँ simply आपको insert कर देना है insert हो जाने के बाद इसमें भी यह जो card है इस card में भी red and black cable दी हुई है और अब smps का roll आएंगा smps में positive और negative यह दोनों indications है positive side में आपको positive connections करने है LED board के और master card के तो सबसे पहले हम master card के connections कर लेते हैं यह master card का connection हम कर रहे हैं इसे भी आपको tightly connect करना है वो ध्यान रखेंगे proper connection होना चाहिए loose connection में signal नहीं जा पाएंगे properly वैसे ही अब हम master card का भी excitation voltage का connection कर ले रहे हैं यह हमारे positive connection हो गया है वैसे ही आपको negative वाला connection जो की ground connection है वो भी करना है SMPS में वो indicate किया हुआ है properly आपको वहाँ पे वो connect कर देना है यह हम अभी हमारे master card का connection कर रहे है वैसे ही जो LED board है उसका negative यह जो ground connection है वो भी आपको कर लेना है और इस तरीके से अब हमने इसको connect कर दिया है यह proper connection हो गए अब हमारे connection पूरा complete हो चुका है यह दीख रहा है यह हमने connect कर लिया है अब इसको हम अच्छे से arrange कर लेते हैं पहले table पे रख लेते हैं इस तरीके से आप देख रहे हैं यह connect हो चुका है इसमें अब आप यह जो देख रहे हैं यह serial connector है RS-232 pin connector है उसी के थुरो data transfer होने वाले है हमारा board ready हो चुका है यह जो आप देख रहे हैं यह एक serial connector है 9 pin D type connector कहते हैं यह हमारे master card में अल्रेडी लगा हुआ होता है इस connector को computer के serial port से हमें connect करना है computer में भी इसी तरीके का एक serial connector होता है जिसको इस connector के साथ आपको connect कर देना है इसी connector के थुरो हम timing जो है वो configure करने वाले हैं यह जो connector है यह भी same वैसा ही है D type connector इसको आपको connect कर देना है connect कर देने के बाद आपको power on करना है power on करने पे master card में जो by default booting message है वह आपको दिखेंगा अब आपको LED display editor software यह folder है इसको open कर लेना है board के साथ ही यह मिलता है इसको आपको open कर लेना है open करने पे support वाले folder में आपको जाना है support folder में जाने पर आपको एक exe file दीखेंगी TLED display यह exe को click करने exe open करने पे आपको इस तरीके से एक नया window दीखेंगा जिसमें काफी सारे keys दीख रही है जैसे हमारी नॉर्मल की होती है वहाँ पे com port का selection भी दिया है com1 आपको select कर लेना है और इधर paste selection का भी provision है लेकिन उसका कुछ नहीं करना है com select करके only connect वाला button पे click कर देना है आपको port is connected ऐसा message आएंगा उसके बाद आपको जो भी current timing है वह current timing यहाँ enter करनी है इस text box में इसे 24 hours format में ही आपको enter करना है जैसे अभी हम 16 एंटर किये 16 15 चार बच के बंदरा मिनट हो रहा है इसलिए और seconds को 00 कर देना है वैसे ही आपको date भी enter करनी है date आज की 25 month December है इसलिए 12 हम enter करेंगे यह 20 तो 2020 के जगे only 20 आपको करना है यह करने के बाद आपको on वाला जो button है इस पर click कर देना है जैसे ही आप click करेंगे यहां का जो आपने timing का data set किया है यह उस board में transfer हो जाएंगा वैसे यह जो आप application देख रहे हैं इसमें page selections भी है font selections भी है और आप अलग-अलग-अलग-अलग patterns भी select कर सकते हैं काफी useful है फिलाल तो हम LED display को as a clock use कर रहे हैं तो clock के लिए इसको configure किया है यह हमारा LED clock ready हो चुका है जो की run भी हो रहा है आज की वीडियो में हमने आपको बताया कि P10 board को हम किस तरह के use करके LED clock बनाते हैं Thank you for watching